एक हिरन की हत्याकर उसका मांस बेचे जाने का एक संसनी खेज मामला गिरीडी से सामने आ रहा है गिरीडी जिले के गावा प्रखंड के लोरिया टान गाव में हिरन की हत्या कर उसका मांस बेचा जा रहा था। इसकी सूचना ग्रामिनों को जैसे ही मिली उन्होंने वन विभाग को इसकी सूचना दी। वन विभाग ने भी त्वरित्त कारवाई करते वे इस मामले में मांस बेचते वे दो लोगों को गिरफतार कर जेल भेज दिया है। वहीं अस्थल से करीब पच्चास किलो मांस बरामद भी किया गया है। साथ ही हीरन की पूच, पैर और सर को भी जब्द कर लिया गया है। गिरफतार लोगों की पहचान इसी गाउं के निवासी कारूराय और ब्रह्म देवतुरू के रूप में कुई गई है। वन्चेतर पताधिकारी गाउं को गुप सुचना प्राप्धुमी थी कि लोरिया टार जंगल से एक हीरन का सिकार कर लोरिया टार गराम में उसको टुकड़ टुकड़ किया जा रहा है। तुछना प्राप्थ होते ही बंचेत्रपदा धिकारी गामा के निर्देश पर एक च्छापे मारी का टीम का गठन कर हम लोग ग्राम लोरिया टाड पहुँचे तो पता चला कि लोरिया टाड निवासी दुर्गा सोरेन के पूराना मिट्टी के मकान में उक्त हीरन का टुकड पॉलिथिन में पैक किया जा रहा है उसके बाद हम लोगों ने घटना स्थल पर लगभग 40-45 केजी हीरन का मांस और उसका छाल को टुकड़ा किया हुआ लगभग 4-5 केजी होगा उसको और एक हीरन के पूच और हीरन का कान हीरन का छती ग्रस्त किया हुआ माथा इसको जब टुकड़ा टुकड़ा करने में परियुक्त अवजार को भी जब्त किया एवं महां से एक ताराजु को भी जब्त किया साथ ही साथ घटना स्थल पर हम लोगों को एक नील गाय का भी पूच मिला और एक नील गाय का पैर भी ब्रामाध हुआ है हम लोगों ने घटना स्थल गल से दो आदमी को लिया गया है जिसमें एक आदमी गावा थाना के अलगराम निवासी कारूराई उसका पिता का नाम है स्वर्गी नारायंड्रा और एक आदमी लोकाय थाना अंतरगत डुब्बा निवासी ब्रम्देव तूरी और प्रेम तूरी पिता तिलक तूरी है दोनों को हिरासत में लिया गया है पुर्ण मामले की छानविल की जा रही है जाचो प्रांत इसमें समलित अन्य दोसियों के ब्रूध की कठोर कानों नहीं कारिवाई करते हुए हिरासत में लिये गया बैक्तियों को जल्दी मन्य कोट में कोट के समक्ष रस्तुत किया जागा उसके बाद जेल भेजने की तैयारी की जाएगी